ऐट ग्रेड कक्षा सात, विज्ञान पाठ पाँच, अम्ल क्षारक और लवण। तो इसका पहला प्रश्न है कि नीले लिटमस पत्र को एक विलयन में डुबोया गया है, यह नीला ही रहता है। लिटमस पत्र में कोई रंग परिवर्तन ना होने का क्या कारण है? तो इसका आंसर कुछ इस तरह देना है कि नीले लिटमस पत्र को एक विलयन में डुबोया गया है, यह हरा ही रह, यह नीला ही रहता है। लिटमस पत्र में कोई रंग परिवर्तित नहीं होता, या तो वह क्षारीय विलयन है या वह उदासीन विलयन है। अगला प्रश्न है कि कपड़ों पर लगे हल्दी के दाग को साबुन से धोने पर वह लाल हो जाता है, कारण स्पष्ट कीजिए। तो कपड़ों पर लगे हल्दी के दाग को साबुन से धोने पर वह लाल हो जाता है, इसका कारण साबुन का क्षारीय होना है। अगले प्रश्न लिखिए, उस स्रोत का नाम बताइए जिससे लिटमस विलयन को प्राप्त किया जाता है, इस विलयन का क्या उपयोग है? तो नीले हरे रंग का शैवाल या जिसे काई कहते हैं, जिसे लाइकेन के नाम से जाना जाता है, को पीसकर इसका रस प्राप्त कर लेते हैं, इसे लिटमस विलयन कहते हैं। इस विलयन से अम्ल और क्षारक की पहचान करते हैं। अगला प्रश्न है, अति अम्लता से पीड़ित होने पर प्रति अम्ल की गोली क्यों दी जाती है? तो अति अम्लता से पीड़ित होने पर प्रति अम्ल की गोली इसलिए दी जाती है कि यह अत्यधिक अम्ल अत्यधिक अम्ल के प्रभाव को उदासीन कर देती है और पीड़ित राहत महसूस करता है। अगला प्रश्न है कि आपको तीन द्रव दिए गए हैं, जिनमें से एक संतरे का रस है, दूसरा चूने का पानी है, तीसरा शक्कर का विलयन है। आप हल्दी को सूचक के रूप में उपयोग करके उनकी प्रकृति का निर्धारण कैसे करेंगे? तो जी एक तरफ परीक्षण लिख लीजिए, एक तरफ हल्दी का सूचक के रूप में प्रभाव लिख लीजिए। तो पहले जब संतरा के रस में हल्दी मिलाते हैं तो क्या रहता है, पीला रंग अपरिवर्तित रहता है। दूसरा, चूने के पानी में जब मिलाते हैं हल्दी को तो रंग लाल हो जाता है। इससे पता चलता है कि ये क्षारीय प्रकृति की है या क्षारकीय प्रकृति की है। और तीसरे में शक्कर के विलयन में मिलाने से पीला रंग अपरिवर्तित रहता है। तो कारखानों के अपशिष्ट को जलाशयों में प्रवाहित करने से पहले उदासीन क्यों किया जाता है? तो कारखानों के अपशिष्ट में अम्लीय पदार्थ होते हैं जो जल में प्रवाहित करने पर जलीय जीवों को नष्ट कर सकते हैं, इसलिए जलाशयों में प्रवाहित करने से पहले क्षारकीय पदार्थ मिलाकर इसे उदासीन किया जाता है।
लिटमस पत्र के द्वारा आप अम्ल और क्षारकों की पहचान कैसे करेंगे? तो अम्ल वह होते हैं जिस विलयन में नीले लिटमस पत्र को डुबोने पर लिटमस पत्र लाल हो जाए, वह विलयन अम्ल होता है। और क्षारक उसे कहेंगे जिस विलयन में लाल लिटमस पत्र को डुबोने पर लिटमस नीला हो जाए या लिटमस पेपर नीला हो जाए तो वह विलयन क्षारक होता है। अब यहाँ एक तालिका दी गई है, इसको भरना है। इसमें एक तरफ पदार्थ लिखा हुआ है, दूसरा तरफ पदार्थ में जो अम्ल है या क्षारक है उसके बारे में बताना है। तो नींबू का रस जो है इसमें साइट्रिक अम्ल होता है, साबुन में सोडियम या पोटेशियम के हाइड्रोक्साइड होते हैं, दही में लैक्टिक अम्ल होता है, आंवला में एस्कॉर्बिक अम्ल होता है, चूने के पानी में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है और इमली में टार्टरिक अम्ल होता है। इस प्रकार अगला प्रश्न आइए, उदासीनीकरण अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। तो इसमें कुछ ऐसा देना है कि किसी अम्ल और किसी क्षारक के बीच होने वाली अभिक्रिया उदासीनीकरण कहलाती है। इस प्रक्रम में ऊष्मा के निर्मुक्त होने के साथ साथ लवण और जल निर्मित होते हैं। अब इसका उदाहरण देने के लिए एक समीकरण बना देना है कि H C L plus N A O H, तो ये आगे क्रिया होने के बाद N A C L plus H two O plus ऊष्मा बनेगी। एच सी एल को बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, एन ए ओ एच को कहते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, एन ए सी एल होता है सोडियम क्लोराइड जिसे साधारण नमक भी कहते हैं हम लोग, और एच टू ओ हो गया पानी और ऊष्मा निकलती है। अगला प्रश्न है कि चींटी के काटने पर त्वचा पर कैलेमाइन का विलयन क्यों लगाया जाता है? तो चींटी जब काटती है तो त्वचा में अम्लीय द्रव छोड़ देती है, जिससे त्वचा में जलन होने लगती है। इस जलन को कम करने या कम सॉरी इस जलन को कम करने के लिए या उदासीन करने के लिए नमी युक्त खाने का सोडा, जिसे कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कहते हैं, या कैला कैलेमाइन का विलयन लगाया जाता है। अगला प्रश्न है, अम्ल और क्षार में अंतर स्पष्ट करें। तो जी एक तरफ लिख लीजिए अम्ल, एक तरफ लिख लीजिए क्षार। तो अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं, क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं। अम्ल छूने में खुरदुरे या रफ प्रतीत होते हैं, क्षार छूने में चिकने प्रतीत होते हैं। अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देते हैं और क्षार लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। अगला प्रश्न है, गुड़हल के पुष्प द्वारा बने सूचक से आप तालिका में दिए गए पदार्थों की पहचान कैसे करेंगे? ये देखिए तालिका दी है, इसमें रंग बताना है और इधर इसका प्रकृति बताना है।
तो जी नींबू का रस है, ये गहरा गुलाबी हो जाता है सूचक डालने पर, तो इससे पता चलता है कि ये अम्लीय है। शैम्पू हरा हो जाता है, इससे पता चलता है कि क्षारीय है। शक्कर का विलयन हल्का गुलाबी ही रहता है, उदासीन कहलाएगा। नमक का विलयन भी हल्का गुलाबी रहता है, उदासीन होगा। चूने का पानी हरा हो जाता है, यह क्षारीय होगा। सोडा युक्त जल यह हरा हो जाता है, यह भी क्षारीय होगा। और नमक का जल हल्का गुलाबी हो जाता है, यह उदासीन होगा। धन्यवाद।